दोस्तों, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता व सहायिका के भर्ती नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है। अब भर्ती नियम 2024 में जो है बहुत बड़ा संशोधन हो चुका है। भाई क्या संशोधन हुआ है उसको लेकर आदेश जारी कर दिया गया है। आदेश आपको दिखाऊंगा, बारीकी से समझाऊंगा। तो वीडियो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक पूरा वीडियो देखेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना। चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि भाई इस तरह की हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लेना, ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और नीचे कमेंट बॉक्स में आकर अपने राज्य का नाम लिखकर आगे ज़रूर लिखेगा आंगनवाड़ी भर्ती 2024, जिससे कि दोस्तों आगे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। चलिए दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूं आदेश की तरफ, और आदेश की जो कॉपी है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा। ठीक है, भर्ती का जो भी नोटिफिकेशन आता है, जो भी आदेश होता है, वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसको जाकर ज्वाइन भी कर लीजिएगा। तो अब मैं ले चलता हूं आपको आदेश की तरफ। आदेश आप देख रहे होंगे, आदेश जो है वो संचालयन महिला एवं बाल विकास मध्य प्रदेश की तरफ से जो जारी किया गया है, और ये आदेश जो है वो 14 मार्च 2024 को जारी किया गया है। ठीक है, ये लेटर जो भेजा गया है कलेक्टर जिला समस्त मध्य प्रदेश, ठीक है, जितने भी जिला कलेक्टर हैं उनको भेजा गया है। इसके अलावा जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास जिला समस्त मध्य प्रदेश को, ठीक है, जिला कार्यक्रम अधिकारी जो सभी जिलों के हैं उनको भी ये भेजा गया है। अब देखिए इसमें इन्होंने लिख दिया विषय आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा आंगनबाड़ी सहायिका के चयन एवं नियुक्ति निर्देशों में संशोधन किया गया है। ठीक है, बदलाव किया गया है, सुधार किया गया है। ठीक, इन्होंने संदर्भ ले रखा है इस लेटर का जो बाल विकास मंत्रालय का पत्र है। ठीक है, ये जो पत्र है इनका जो है यहाँ पर इन्होंने संदर्भ ले रखा है। ठीक, अब आप नीचे की तरफ आएंगे तो लिखा है भारत सरकार महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के पत्र संख्या दे रखी है दिनांक 1/8/2022 द्वारा सक्षम आंगनवाड़ी एवं पोषण 2.0 के संबंध में जारी निर्देशों के अनुसार आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका की नियुक्ति हेतु निर्देशों में निम्नानुसार संशोधन किए जाते हैं। ठीक है, तो जो भारत सरकार का महिला एवं बाल विकास मंत्रालय उसके लेटर दिया हुआ है, उसका हवाला दे रखा है 1/8/2022, उसके अनुसार जो है इसमें संशोधन किया गया, यानी कि केंद्र सरकार के आदेश अनुसार जो है जो लेटर जारी किया गया उसके अनुसार जो है इनमें संशोधन किया गया है निर्देशों में। ठीक है, अब देखिए नियुक्ति निर्देशों में क्या संशोधन हुआ है। देखिए सबसे पहले शैक्षिक योग्यता, इसमें एक बड़ा बदलाव हुआ है। क्या बदलाव हुआ है? देखिए, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता न्यूनतम शैक्षिक योग्यता और उच्च शैक्षिक योग्यता। देखिए, न्यूनतम जो थी अब तक बारहवीं थी, ठीक है, और अधिकतम जो थी वो थी स्नातक, ठीक। इसमें जो है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता वाले में कोई बदलाव नहीं किया गया, बारहवीं अभी भी है और स्नातक जो है वो उच्च शैक्षिक योग्यता है। लेकिन सहायिका, आंगनबाड़ी सहायिका के जो न्यूनतम शैक्षिक योग्यता थी पांचवी पास, उसको बढ़ा दिया गया, उसको कर दिया गया इंटर पास, यानी कि ट्वेल्थ पास वाले ही आंगनबाड़ी सहायिका बन पाएंगी। इसके अलावा उच्च शैक्षिक योग्यता थी आठवीं पास, उसको बढ़ाकर कर दिया गया स्नातक, यानी कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी सहायिका दोनों की जो योग्यता है, शैक्षिक योग्यता जो है वो समान कर दी गई है। ट्वेल्थ पास ले जाएंगे, कम से कम ट्वेल्थ पास होना जरूरी है और उच्च शैक्षिक योग्यता जो है स्नातक रखी गई है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उच्च शैक्षिक योग्यता उत्तर प्रदेश में जो अभी आंगनबाड़ी भर्ती चल रही है उसमें परास्नातक है, ठीक है। न्यूनतम तो ट्वेल्थ है, लेकिन जो उच्च है वो परास्नातक है। परास्नातक मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन तक आपका जो है मेरिट तैयार किया जाएगा। ये उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, ठीक है। मध्य प्रदेश में स्नातक रखी गई है। दोस्तों अगला जो है वो है नियुक्ति हेतु निर्धारित आयु सीमा, यानी कि आयु सीमा में बड़ा बदलाव किया गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की बात करें तो 18 से 45 साल तक अभी तक थी, इसमें आप 18 से 45 साल वाले अप्लाई कर सकते थे, लेकिन इस आयु को जो अधिकतम आयु थी 45 साल, उसको घटा दिया गया है, ठीक है, उसको कर दिया गया 35 साल, यानी कि 18 से 35 वाले ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट्स को इसमें नुकसान हो गया, जो कैंडिडेट्स 45 साल तक के हुआ करते थे वो इसमें अप्लाई कर पाते थे, लेकिन अब जो है केवल 35 साल वाले ही अप्लाई कर पाएंगे। आंगनबाड़ी सहायिका के केस में भी सेम यही आयु सीमा निर्धारित की गई है, 18 से 35 साल, ठीक है। आगे देखिए, साफ लिखा हुआ शेष नियुक्ति संबंधी प्रचलित नियम निर्देश यथावत रहेंगे। नंबर एक, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका हेतु संशोधित शैक्षिक योग्यता एवं आयु सीमा संबंधी निर्देश पत्र जारी होने के दिनांक से लागू हो गए हैं, ठीक। पूर्व से कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी सहायिका पर उक्त नवीन मापदंड लागू नहीं होंगे। जो पहले से जॉब कर रही हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, सहायिका, उनसे कोई मतलब नहीं है। नई भर्ती के लिए नियम जारी किए गए हैं, ठीक है। नंबर तीन पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिकाओं की नियुक्ति हेतु पूर्व से विज्ञापित एवं प्रक्रियाधीन नियुक्ति में यह निर्देश लागू नहीं होंगे। तो ये आदेश जारी हुआ है चौदह तारीख को, ठीक है, चौदह मार्च 2024 से मध्य प्रदेश में जो भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता इस सहायिका की भर्ती होगी उसमें जो है आयु सीमा 18 से 35 वर्ष कर दी गई है। और चाहे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हो या सहायिका हो, दोनों भर्तियों में इनमें जो शैक्षिक योग्यता है वो अब ट्वेल्थ से लेकर अधिकतम जो है वो स्नातक कर दी गई है। ठीक, ये बहुत बड़ा संशोधन मध्य प्रदेश में किया गया है। मध्य प्रदेश में कोई भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका की भर्ती आएगी तो आपका भाई आपको बताएगा सबसे पहले। आप लोग कमेंट बॉक्स में आकर अपने राज्य का नाम लिखकर आगे जरूर लिखिए आंगनबाड़ी भर्ती 2024, जिससे कि दोस्तों आगे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबा लें ताकि फ्यूचर में हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। Thank you.